महिलाओं को अखंड सौभाग्य दिलाने वाली vat savitri vrat की कहानी इस प्रकार है। पौराणिक समय में मध्य देश में अश्वपति नाम के धर्मात्मा राजा राज्य करते थे। उनकी कोई संतान नहीं थी। संतान प्राप्ति के लिए राजा ने विशाल यज्ञ का आयोजन कराया, जिसके शुभ फल से कुछ समय बाद उन्हें एक कन्या की प्राप्ति हुई। इस कन्या का नाम उन्होंने सावित्री रखा। जब सावित्री विवाह योग्य हुई तो उन्होंने धूम्रसेन के पुत्र सत्यवान को अपने पति के रूप में वरण किया। सत्यवान के पिता भी राजा थे, परंतु उनका राजपाट उनके सामंत ने छीन लिया था, जिसके कारण वे लोग बहुत ही गरीबी में अपना जीवन जंगल में बिता रहे थे। सत्यवान के माता-पिता की भी आँखों की रोशनी चली गई थी। सत्यवान जंगल से लकड़ी काट कर लाते और उन्हें बेचकर जैसे तैसे जो बन पड़ता उससे गुजारा करते। जब सावित्री और सत्यवान के विवाह की बात चली तब नारद मुनि ने सावित्री के पिता राजा अश्वपति को बताया कि सत्यवान की आयु केवल एक वर्ष शेष है और विवाह के एक वर्ष बाद उसकी मौत निश्चित ही है। जिसके बाद सावित्री के पिता ने अपनी बेटी को बचपन की बचकानी गलती मानते हुए समझाने के बहुत प्रयास किए, परंतु सावित्री यह सब जानने के बाद भी अपने निर्णय पर अडिग रही। अतः सावित्री और सत्यवान का विवाह हो गया, जिसके बाद सावित्री सास ससुर और पति की सेवा में तन मन धन से लग गई। समय बीतता गया और वह दिन भी आ गया जो नारद ने सत्यवान की मृत्यु के लिए बताया था। उसी दिन सावित्री भी सत्यवान के साथ वन को गई। वन में सत्यवान लकड़ी काटने के लिए जैसे ही पेड़ पर चढ़े, उनके सिर में असहनीय दर्द होने लगा। कुछ वो समझ पाते तो सावित्री ने कहा, नीचे आ जाइए। गोद में सिर लेकर सत्यवान गोद में सर रख कर लेट गया। कुछ ही समय में उनके समक्ष अनेक यमदूतों के साथ स्वयं यमराज खड़े हुए और यमराज सत्यवान की आत्मा को पास फेंककर दक्षिण दिशा की ओर लेकर चलने लगे। पतिव्रता सावित्री भी उनके पीछे पीछे चलने लगी। आगे आगे यमराज, पीछे पीछे सावित्री। और कुछ समय बाद यमराज ने जब देखा तो कहा, हे पतिव्रता नारी, यहाँ तक केवल मनुष्य साथ दे सकता है, तुमने अपने पति का साथ दे दिया, अब तुम लौट जाओ। इस पर सावित्री ने यमराज से कहा, जहाँ तक मेरे पति जाएंगे वहाँ तक मुझे जाना चाहिए, यही सनातन सत्य है। यमराज सावित्री की वाणी सुनकर बहुत खुश हुए और उनसे तीन बार विनती की और कहा, अच्छा कोई वर मांग लो और लौट जाओ। सावित्री ने कहा, मेरे सास ससुर अंधे हैं, उन्हें नेत्र ज्योति दे दे। यमराज ने तथास्तु कहा। यह कहकर उससे लौट जाने को कहा और आगे बढ़ने लगे, किंतु सावित्री यमराज के पीछे पीछे फिर चलने लगी। यमराज ने प्रसन्न होकर पुनः वर मांगने को सावित्री से कहा तो सावित्री ने कहा कि मेरे सास ससुर का खोया हुआ राज्य उन्हें वापस मिल जाए। इसके बाद सावित्री ने यमदेव से वर मांगने के लिए फिर पीछे पीछे यमराज के चलने लगी। वो किसी भी कीमत पर यमराज से प्राण लेने का प्रण ले बैठी थी। इसके बाद सावित्री ने को देखकर यमराज ने कहा, लौट जाओ, यहाँ से आगे कोई नहीं जा सकता। कहा, अच्छा एक वरदान मांग लो और लौट जाओ। सावित्री ने यमराज से वरदान मांगा, कहा, मैं सत्यवान के सौ पुत्रों की माँ बनना चाहती हूँ, कृपया कर आप मुझे यह वरदान दे। सावित्री की पति भक्ति से प्रसन्न हो सावित्री को वरदान क्या देना है उस पर भूलते ही यमराज ने तथास्तु कहा। इसके बाद सावित्री से कहा, अब लौट जाओ, और यमराज आगे चलने लगे। फिर सावित्री पीछे पीछे। यमराज ने कहा, अब बहुत हो गया है। यमराज ने कहा, हे महाराज, मैं पतिव्रता नारी हूँ, आप मेरे पति के प्राण तो लेकर जा रहे हैं और आप हमें सौ पुत्रों के वरदान भी दे रहे हैं। तब यम ने कहा, अंतिम वरदान देते हुए सत्यवान की जीव आत्मा को पास से मुक्त कर दिया। पुनः सावित्री उसी वाट वृक्ष के नीचे लौटी जिसके नीचे नीचे वो लेटी थी और सत्यवान सर चकराने की वजह से उन पर लेट गए। अब सत्यवान के मृत शरीर में जीव आत्मा का संचार हो गया। कुछ ही देर में सत्यवान उठकर बैठ गया। उधर सत्यवान के माता पिता की आंखें भी ठीक हो गई, उनका खोया हुआ राज सम्मान भी वापस मिल गया। कहते हैं vat savitri का व्रत करने वाले की सभी इच्छाएं पूरी होती हैं और यहाँ पर भारत के अलग-अलग हिस्सों में vat savitri को bargadahi और bargad पूजन के नाम से भी जाना जाता है। यह व्रत इस बार 19 मई 2023 को यानी शुक्रवार को रखा जाएगा। ये व्रत हिंदी महीने में ज्येष्ठ माह के कृष्ण पक्ष की अमावस को मनाया जाता है। कहते हैं जिस तरह सत्यवान के प्राण सावित्री ने बचाए, उसी तरीके से व्रत रखने वाली महिलाओं को सौभाग्य और अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। sawitri ki katha सुनने के बाद आप लोग चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि हर व्रत त्यौहार की भक्तिमय कहानियाँ आपको मिलती रहें। जय माता दी, माँ सबका कल्याण करें।